How to fix Bank of Baroda M Invest app not working and not opening problem. नमस्कार दोस्तों, स्वागत है आप सभी का Techie Raj YouTube channel पर। तो दोस्तों आज के इस वीडियो पर मैं आपको बताऊंगा कि कैसे आप जो है अपने Bank of Baroda M Invest application के अंदर पे ये जो प्रॉब्लम है इसको आप कैसे फिक्स कर सकते हैं। तो दोस्तों अगर आपके इस ऐप में इस तरीके का कोई भी प्रॉब्लम आ जाते हैं, कोई भी इशू आ जाते हैं, ठीक है, तो आप इस वीडियो को पूरा ज़रूर देखिएगा। क्योंकि दोस्तों जब हमारे मोबाइल पे एप्लीकेशन वगैरह यूज़ करते हैं तो दोस्तों ड्यू टू बग, ठीक है, यहाँ पे हम उसको बग कहते हैं, तो बग के वजह से प्रॉब्लम वगैरह आते रहते हैं, तो उसको फिक्स करना होगा। साथ ही साथ दोस्तों अगर आपका ऐप आउट ऑफ डेट हो गया होगा तो उसके वजह से भी प्रॉब्लम कर सकते हैं, और आपका जो ऐप है वो मिस बिहेव करते हैं, तो इन सब के वजह से ये जो प्रॉब्लम है ऑक्योर्ड होते हैं। तो क्या सॉल्यूशन करना है, कैसे प्रॉब्लम सॉल्व होगा, सब कुछ मैं आपको इस वीडियो में बताऊंगा सॉल्यूशंस, ठीक है। एंड दोस्तों वीडियो शुरू करने से पहले मेक श्योर चैनल को सब्सक्राइब करते हुए बेल आइकन को क्लिक करें। अगर आप ऑनलाइन पैसा कमाना चाहते हैं तो वीडियो डिस्क्रिप्शन पर आपको लिंक मिल जाएगा। किसी भी प्रॉब्लम के रिगार्डिंग पर आप हमें Twitter पे फॉलो करके मैसेज कर सकते हैं। तो दोस्तों चलिए वीडियो शुरू करते हैं। यहाँ पे आपको सबसे पहले करना क्या है, अगर दोस्तों आपको कोई भी ऐसा प्रॉब्लम हो जाते हैं तो सबसे पहले मोबाइल को रिस्टार्ट कीजिए। रिस्टार्ट करने के बाद आप चेक करके देखिए कि आपका प्रॉब्लम सॉल्व हुआ है या नहीं हुआ है। क्योंकि दोस्तों कभी कभार क्या होता है, सिंपली एक रिस्टार्ट से भी प्रॉब्लम सॉल्व हो जाते हैं, ठीक है। तो आप दोस्तों एक बार क्यों ना रिस्टार्ट करके देख ले। रिस्टार्ट के बाद दोस्तों अगर कोई इम्प्रूवमेंट, कोई सॉल्यूशन हो जाते हैं तो अच्छी बात है। अगर रिस्टार्ट के बाद प्रॉब्लम नहीं दोबारा से आ रहा है तो दोस्तों आपको नेक्स्ट सॉल्यूशन करना होगा, ठीक है। नेक्स्ट पे दोस्तों आ, क्या करना होगा सॉल्यूशन, रिस्टार्ट करने के बाद भी अगर प्रॉब्लम सॉल्व नहीं हो रहा है तो, तो आपको जाना है प्ले स्टोर में और ऐप को सर्च करना है बड़ौदा एम इन्वेस्ट, ठीक है। और उसके बाद इस ऐप को अपडेट वगैरह कर देना है। अपडेट वगैरह करने के बाद दोस्तों आपका बग इशू फिक्स होगा। ऐप में कोई लेटेस्ट फीचर है तो आपको मिल जाएगा, और अगर आपका ऐप मिसबिहेव वगैरह कर रहा है तो वो सारे प्रॉब्लम यहाँ पे सॉल्व होगा, ठीक है। तो अपडेट कीजिए, अपने ऐप को अपडेट कीजिए। अपडेट करने के बाद दोस्तों आप ओपन करके देख सकते हैं, यहाँ पे आपका जो प्रॉब्लम है वो यहाँ पे फिक्स हो जाएगा, क्योंकि अपडेट काफ़ी अच्छा सॉल्यूशन यहाँ पे है, तो आप अपडेट करके देख सकते हैं। तो किसी किसी का जो प्रॉब्लम रहते हैं दोस्तों वो अपडेट के बाद फिक्स हो जाते हैं, ठीक है। लेकिन मान लीजिए बाय एनी चांस आपने अपडेट कर लिया फिर भी प्रॉब्लम आ रहा है, सॉल्यूशन नहीं हुआ है, तो दोस्तों आपको नेक्स्ट सॉल्यूशन फॉलो करना है। नेक्स्ट पे दोस्तों आपको जाना है सेटिंग।
यहाँ पर आपको सर्च करना है ऐप एंड नोटिफिकेशन। और दोस्तों आपको app and notification, manage app, install app करके ही ये ऑप्शन यहाँ पे मिलेगा, ठीक है। उसके बाद आपको यहाँ पे सर्च कर लेना है अपना app and then force stop करके ओके कर देना है। उसके बाद दोस्तों जाना है storage and cache, clear storage okay कर देना है और ये करने के बाद आपको बैक करना है। उसके बाद यहाँ पे परमिशंस होगा, ठीक है, परमिशंस एक ही है तो उसको अलाउ कर दीजिए। And then mobile data allow वगैरह एक्सेस चेक कर लीजिएगा, मोबाइल डेटा एक्सेस होना चाहिए ऐप में। और उसके बाद मोबाइल को रिस्टार्ट कीजिए। दोस्तों जैसे आपका मोबाइल रिस्टार्ट होगा, मोबाइल रिस्टार्ट होने के बाद चेक करके देख सकते हैं आपका Problem Solved हो चुका होगा। तो दोस्तों अगर आपका Problem Solved हो जाते हैं तो अच्छी बात है, लेकिन अगर Problem Solved नहीं हो रहा है तो आपको जाना है प्ले स्टोर में, ऐप को अनइंस्टॉल कर देना है। ऐप अनइंस्टॉल करने के बाद जाना है सेटिंग, स्क्रॉल डाउन करना है, सिस्टम पर जाना है और उसके बाद आपको सॉफ्टवेयर अपडेट कर देना है, ठीक है, सिस्टम अपडेट। तो ये करने के बाद आपको जाना है प्ले स्टोर में और जाके आपको री इंस्टॉल कर लेना है अपना ऐप को, ठीक है। तो री इंस्टॉल करते ही दोस्तों आप ऐप को चला के देखिए, बिल्कुल स्मूथली रन करेगा, बिल्कुल आपका Problem Solved हो चुका होगा। तो इस तरीके से दोस्तों आप जो है यहाँ पे अपना Bank of Baroda M Invest application problem solve कर सकते हैं। उम्मीद करते हैं आपको वीडियो पसंद आया होगा। Thanks for watching.